हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे Tussin DMR paediatric cough syrup के बारे में। ये खांसी के लिए सिरप है, स्पेशली बच्चों के लिए दी जाती है। तो इस सिरप के बारे में आज हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। इसका कंपोजिशन क्या है, किस कंपनी द्वारा इसको बनाया जाता है, इसका प्राइस कितना है, कौन कौन सी समस्याओं को ये ठीक करती है, कितनी डोज पेशेंट को दी जाती है, कितनी खुराक मरीज को दी जाती है, इसके Side Effects क्या क्या हैं और आपको क्या क्या सावधानी ध्यान में रखनी है। इन सब बातों के बारे में आज की इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें dextromethorphan hydrobromide, cetirizine dihydrochloride, phenylephrine hydrochloride, ambroxol hydrochloride, guaifenesin और सोडियम साइट्रेट इसमें प्रेजेंट है। इसको सिनकेम लेबोरेटरी कंपनी द्वारा बनाया जाता है और इसका प्राइस तिहत्तर रुपये पर साठ एम एल सिरप का प्राइस है। इसमें एंटीट्यूसिव, एंटी एलर्जिक, डीकंजेस्टेंट और एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी पाई जाती है। ये सिरप बहुत ही अच्छी सिरप मानी जाती है। इसका बहुत ही शानदार कॉम्बिनेशन है, कंपोजिशन है। तो इसका इस्तेमाल दोनों तरह की खांसी को ठीक करने में किया जाता है, यानी ये सूखी खांसी को भी ठीक करती है और बलगम वाली खांसी को भी ये ठीक करती है। इसके अलावा कुछ एलर्जिक कंडीशन को भी ठीक करती है, जैसे छींकें आना, आंखों से पानी आना, नाक बहना, खुजली होना, नाक बंद होना। तो इन सारी एलर्जिक कंडीशन को भी ये सिरप ठीक करती है। अब हम बात करते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी डोज पेशेंट को दी जाती है। तो दो साल से छः साल के बच्चों के लिए ढाई एम एल से पाँच एम एल दिन में दो बार या तीन बार दी जा सकती है। और जो छः साल से बारह साल के बच्चे होते हैं उनके लिए पाँच एम एल से दस एम एल दिन में दो बार या तीन बार दी जा सकती है। अब हम बात करेंगे इसके Side Effects के बारे में। इस सिरप का यूज़ करने से क्या-क्या Side Effects हो सकते हैं। तो इसके कुछ कॉमन Side Effects हो सकते हैं, जैसे मतली उल्टी आना, पेट में ऐंठन होना, दस्त लगना, मुँह सूखना, थकान महसूस होना, एलर्जिक रिएक्शंस होना, चक्कर आना, आंखों से धुंधला दिखाई देना, इस प्रकार के Side Effects इस सिरप के हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसकी प्रिकॉशंस के बारे में, आपको क्या-क्या सावधानियां ध्यान में रखनी चाहिए। तो इसका इस्तेमाल करने से पहले आपको अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक पेशेंट की मेडिकल कंडीशन अलग-अलग होती है। जैसे मरीज़ का वेट कितना है, मरीज़ की एज क्या है, पुरानी मेडिकल कंडीशंस क्या है, रोग की गंभीरता क्या है, रोग का प्रकार क्या है, ये सारी कंडीशंस आपके डॉक्टर चेक करते हैं। चेक करने के बाद आपके डॉक्टर डोज प्रिस्क्राइब करते हैं और ये डोज प्रत्येक पेशेंट की अलग-अलग होती है, इसलिए हमेशा आपको डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करना चाहिए। नेक्स्ट है, अगर किसी व्यक्ति को इस सिरप से एलर्जी होती है तो ऐसे व्यक्ति को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को लीवर से संबंधित या किडनी से संबंधित कोई बीमारी है तो ऐसे व्यक्तियों को भी इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और दवाइयों से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।